हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ प्रमुख भारतीय संस्थान और उनके मुख्यालय को लेकर महत्वपूर्ण सवाल, जिसका एक पार्ट हम लोग पहले भी कर चुके हैं और आज फिर हम बात करेंगे कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल जो हमसे छूट गए थे। स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आप कुछ ऐसे देख पा रहे होंगे कि भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार संस्थान, आप इसका जो मुख्यालय है वो आप कहां पर देखते हैं? तो बड़ा इंपॉर्टेंट है और आप इसे याद भी रखिएगा। आपके पास जो विकल्प मौजूद है नई दिल्ली, कोलकाता, पुणे और चेन्नई। तो पहले सवाल के जवाब की बात करेंगे, आपका यहाँ पे नई दिल्ली सही हो जाएगा और आप में से जिन बच्चों को उत्तर आता होगा वो कमेंट बॉक्स में उत्तर देते रहें। ये भारत सरकार के पर्यटन और संस्कृति मंत्रालय के समृद्ध एक कार्यालय के रूप में कार्य करता है, जो कि आपको याद रखना है। चलिए, केंद्रीय बौद्ध शिक्षण संस्थान आप कहां पर देखते हैं? तो केंद्रीय बौद्ध अध्ययन संस्थान ये आपका लेह लद्दाख में स्थित है, तो आप इसे याद रखिएगा। ये आपका लेह लद्दाख बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे बढ़ेंगे तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष कौन है? ये आपका तीन नंबर सवाल है। तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद जिसकी स्थापना 26 सितंबर 1942 में हुई थी, अध्यक्ष भारत के प्रधान वर्तमान प्रधानमंत्री होते हैं जो कि नरेंद्र मोदी हैं। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। और महानिदेशक के बारे में बात करेगा तो शेखर सी मांडे, जो कि आपको याद रखना है। तो ये सब चीजें आपके लिए जरूरी हैं। राष्ट्रीय ब्रेन अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? राष्ट्रीय ब्रेन अनुसंधान केंद्र जो है ये आपका कहां पे स्थित है बताना है आपको। तो चार नंबर के उत्तर की बात करते हैं। पहले तो आप ये जान लीजिए कि इसकी स्थापना 1997 में हुई थी और ये जो इसकी जो स्थान है वो आपका मानेसर, गुरुग्राम जिला, हरियाणा में है। तो आप चाहें तो यहाँ पे गुरुग्राम को टिक कर सकते हैं और बाकी चीजें याद रख सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग ने 14 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को मस्तिष्क अनुसंधान के लिए समर्पित एक केंद्र की स्थापना की थी। ठीक है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान किस वर्ष स्थापित किया गया था? 1905 में, 1919 में, 1929 में और उन्नीस सौ उनतालीस में। ये आपका पांच नंबर रहेगा जो कि आपके लिए काफी महत्वपूर्ण भी है। तो मुझे बताइए कि क्या उत्तर देंगे आप। चलिए तो पांच के जवाब की बात करते हैं। विकल्प मौजूद है आपके पास। उत्तर हो जाएगा एक अप्रैल 1905, जो कि आपको याद रखना है। और इसका जो स्थान है ये आपसे पूछा गया है, ये आपका कहाँ पे है? पूसा दिल्ली में है। निदेशक डॉक्टर अशोक कुमार सिंह। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है।
सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी जो है वो आप कहाँ पर देखते हैं? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी आप हैदराबाद तेलंगाना में देखते हैं। यहाँ पे आप टिक कर सकते हैं। इसकी स्थापना 15 सितंबर 1948 में हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी भारत में सिविल सेवा प्रशिक्षण संस्थान है, ये भी आपको याद रखना है। केंद्रीय कांच और मृत्तिका अनुसंधान संस्थान आप कहाँ पर देखते हैं? तो केंद्रीय कांच और मृत्तिका अनुसंधान संस्थान आपको कोलकाता पश्चिम बंगाल में दिखाई पड़ेगा। इसकी स्थापना 26 अगस्त 1950 में हुई थी, जो कि आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? ये गाजियाबाद में है, ये अंडमान में है, ये राउरकेला में है, या जहां पर भी है आप मुझे बताइए क्या उत्तर देंगे आप। चलिए भाई, तो बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी। और इसका जो संस्थान, इसका जो मुख्यालय है वो आप देखते हैं पणजी में, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी आपके लिए। हम आगे बढ़ते हैं, अगले महत्वपूर्ण सवाल की बात कर लेते हैं। तो केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान जो है वो आप कहाँ पर देखते हैं? केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान आप राजमुंद्री में देखते हैं, ये आपका आंध्र प्रदेश में है। इसकी स्थापना 1947 में की गई थी, तो ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। ये आपका जीबी पंत हिमालय पर्यावरण और विकास संस्थान जो है वो आपका कहाँ पर है? तो ये आपका अल्मोड़ा में है, अल्मोड़ा उत्तराखंड में पड़ता है। इसकी स्थापना 1988 में हुई थी और भारतीय वानिकी संस्थान से संबंधित है, मान्यता प्राप्त है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये आप भोपाल में देखते हैं, भोपाल एमपी में पड़ता है। इसकी स्थापना 1982 में की गई थी और पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं। Central sugar cane breeding institute ये कहाँ पर स्थित है? तो हम इसके बारे में अगर बात करेंगे तो ये आपका कोयम्बटूर में दिखाई पड़ता है। अभी आपका कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। इसकी स्थापना 1912 में हुई थी और ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तहत कार्य करता है। ठीक है भाई। और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ये जो है, अब ये कहाँ पे है? तो ये भी आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। ये आपका नई दिल्ली में है। कहाँ पे है? ये आपका नई दिल्ली में है, जो कि आपको अच्छे से याद रखना है। और इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसका अध्यक्ष कौन होता है? कृषि मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। केंद्रीय अंग्रेजी और विदेशी भाषा संस्थान ये आपका कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका हैदराबाद में स्थित है। आपका हैदराबाद तेलंगाना में पड़ता है। इसकी स्थापना 1958 में हुई थी और 2006 में केंद्रीय विश्वविद्यालय बना। तो ये पॉइंट भी आपके दिमाग में सेट होना चाहिए।
टोकलाई चाय अनुसंधान केंद्र आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये आप जोरहाट में देखते हैं। आपका जोरहाट आपको असम में दिखाई पड़ता है। इसकी स्थापना 1911 में हुई थी। टोकलाई चाय अनुसंधान केंद्र भारत के असम राज्य के जोरहाट जिले में है, जो पूरी बात है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अच्छा सवाल रहेगा। तो जवाब की बात करेंगे, ये आपका नई दिल्ली में आपको दिखाई पड़ता है। इसका गठन 1958 होगा, जो कि आपको याद रखना है। ठीक है, इसका जो सिद्धांत है वो आपका बलस्य मूलम विज्ञानम है, जो कि कई बार पूछा गया है। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान आप कहां पर देखते हैं? ये आप कटक में देखते हो। कटक आपका उड़ीसा में पड़ता है। स्थापना आपकी 23 अप्रैल में हुई थी। समय आपका 1946 होगा। तो ये सारे पॉइंट भी आपको इससे याद रखने हैं। पेट्रोलियम अनुसंधान और विकास केंद्र संस्थान जो है, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? कानपुर में है, गुरुग्राम में है, फरीदाबाद में है या फिर जामनगर में है? तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जरूरी है। तो क्या उत्तर होगा इसका 18 नंबर का? जिसको आता होगा वो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकता है। आपका फरीदाबाद सही है, जो कि आपको याद रखना है और बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं ये सब। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय आप कहां पर देखते हैं? तो ये आपको लखनऊ में दिखाई पड़ता है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। इसकी स्थापना 1951 में हुई थी और यह स्वतंत्रता के पश्चात देश में स्थापित सबसे बड़ी प्रयोगशालाओं में से एक माना गया। ठीक है, भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान ये कहां पर स्थित है? तो ये आपका 20 नंबर सवाल रहेगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भी है और आप में से जिसको भी पता है वो चाहे तो बता सकता है। भारतीय रासायनिक जैविक संस्थान के बारे में अगर हम बात करेंगे, ये आपका कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसकी स्थापना 1935 में हुई थी। और संचालन एजेंसी के विषय में अगर हम बात करते हैं तो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद संचालन एजेंसी है। एयरफोर्स अकादमी आप कहां पर स्थित मानते हैं? तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है और आप इसे भी अच्छे से दिमाग में रखोगे। उत्तर आपका हो जाएगा ए, मतलब हैदराबाद आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। ललित कला अकादमी आप कहां पर स्थित मानते हैं? और आप इसे याद भी रखिएगा। ये आपका जो ललित कला अकादमी है उसे आप कहां पर स्थित मानते हैं? ये आप नई दिल्ली में मानते हैं, आप इसे याद भी रखिएगा। और चीजें जो हैं वो आपके लिए क्या है, बहुत ज्यादा जरूरी है। ललित कला अकादमी आपका नई दिल्ली में है और इसका जो मुख्यालय है वो भी आप रविंद्र भवन दिल्ली ही मानते हैं। इसका गठन 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा क्या है, महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान जो है वो आप कहाँ पर देखते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा हिसार, हरियाणा, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। और इसकी स्थापना आप 1 फरवरी उन्नीस सौ पिचासी में मानते हैं। ये संबंध किसके है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये आप नई दिल्ली में ही देखते हैं। इसकी जो स्थापना है वो 1964 में हुई थी। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में जवाहरलाल नेहरू के दौरान, देहांत के दौरान की गई थी। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये आपका अविका नगर, मालपुरा, राजस्थान में है। इसे आप याद रखिएगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ की मानी जाती है, 1962 की। अविका नगर राजस्थान में स्थित माना जाता है और आप इसे याद रखिएगा। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल थे आज के भारत के, जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे लगे होंगे, पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आप हमसे जुड़ सकें। और अगर आप चाहते हैं अनअकैडमी से जुड़ना तो मुझसे जुड़ सकते हैं आप। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहां पे आप हमारे पुराने बैच या पेड क्लास देख सकते हैं। अगर आप चाहें तो हमारी फ्री क्लास भी देख सकते हैं, जिसके लिए भी आपको कोड सेम ही यूज करना है, दीपक सिंह वन टी टेन। और बहुत सारी चीज़ों का लाभ उठा सकते हैं। आप पुरानी क्लास अगर पढ़ते हैं तो आपको आपका सिलेबस मिलता है, आपके डाउट्स मिलते हैं और आपको बहुत सारे नोट्स मिलते हैं, तो जिसके लिए आपको प्लस ज्वाइन करना पड़ेगा। फिलहाल ये आपके आज के सवाल हम खत्म करते हैं। आपसे जल्द मिलेंगे कुछ नए सवालों को लेकर। धन्यवाद।